हरे कृष्ण, logical geeta की इस न्यू वीडियो में आपका स्वागत है। आज का विषय है गीता में काम क्रिया के बारे में क्या कहा गया है। श्री गुरुदेव को प्रणाम। आइए श्री राधा गोविंद देव जी की कृपा से आज के प्रश्न पर चर्चा करते हैं। आपकी सेवा में narhari prahlad das. जैसा कि मैंने पहले भी कहा कि आज का हमारा प्रश्न है कि गीता में काम क्रिया, सेक्स के बारे में क्या कहा गया है। भगवत गीता सातवां अध्याय ग्यारहवां श्लोक, भगवान ने कहा है कि धर्म अविरुद्ध भूतेषु कामे अस्मि भरत ऋषभ। भगवान ने कहा, हे भरत श्रेष्ठ अर्जुन, मैं वह काम हूं जो धर्म के विरुद्ध नहीं है। यानी भगवान ने भगवत गीता में यह कहा है कि अगर काम की क्रिया को धर्म के अनुसार किया जाए तो वो स्वयं मैं हूं, यानी कि वो एक पवित्र चीज है। अब सवाल यह है कि धर्म के अनुसार क्या है, क्योंकि ये मैटर थोड़ा सेंसिटिव है, इसलिए मैं इस पर अपनी विचार और अपनी राय नहीं प्रकट कर रहा। मैंने इसके ऊपर तीन अलग-अलग भगवत गीता में जो तात्पर्य है, एक्सप्लेनेशन है, उसको पढ़ा और उसमें से कुछ चीज़ें एज it is type कर दी हैं जो मैं रीड कर रहा हूं। सब्जेक्ट वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इसलिए बेहतर ये होगा अगर आप इस विषय पर ज़्यादा ज्ञान चाहते हैं तो खुद उन गीताओं को खोलकर पूरा एक्सप्लेनेशन पढ़ें और इस वीडियो को एक बार दो बार सुनें, क्योंकि मैं एक्सप्लेन करने की बजाय, जैसे मैंने कहा, सिर्फ रीड करूंगा। जैसे iskcon द्वारा प्रकाशित श्रील प्रभुपाद की जो भगवत गीता है, वो इस श्लोक के तात्पर्य में श्रील प्रभुपाद लिखते हैं कि धर्म सम्मत मैथुन यानी सेक्स संतान उत्पत्ति के लिए होना चाहिए। यानी कि जो ये मैथुन क्रिया है ये सिर्फ चाइल्ड बर्थ के लिए यूज होनी चाहिए, अन्य किसी कारण से नहीं। एज पर श्रील प्रभुपाद, एंजॉयमेंट या अन्य और तो क्या होगा, एंजॉयमेंट के लिए ये क्रिया नहीं होनी चाहिए, सिर्फ चाइल्ड बर्थ के लिए होना चाहिए। ये शास्त्र के अनुसार, धर्म के अनुसार, जिसमें भगवान ने कहा है कि धर्म के अनुसार ये काम क्रिया मैं हूं, तो धर्म के अनुसार ये क्रिया सिर्फ संतान उत्पत्ति के लिए होनी चाहिए। और साथ में श्रील प्रभुपाद ये भी लिखते हैं कि माता-पिता का उत्तरदायित्व है कि वे अपनी संतान को भक्त बनाएं। इससे ये भी तात्पर्य निकल रहा है कि अगर हम ये क्रिया कर रहे हैं, संतान उत्पत्ति भी कर रहे हैं, तो सिर्फ संतान उत्पत्ति करना भी सफिशिएंट नहीं है, साथ में उनका ये भी उत्तरदायित्व है माता-पिता का कि अगर उन्होंने अपनी संतान उत्पन्न की है तो वो उसको भक्त बनाएं, यानी कि उसको सेवा की प्रेरणा दें, जप की प्रेरणा दें, एक अच्छा इंसान, सात्विक प्रवृत्ति का इंसान बनने की प्रेरणा दें, और इसके लिए उन्हें ऐसे पहला खुद बनना होगा। खैर, एक अन्य गीता में एक्सप्लेनेशन इस तरह से था कि काम शब्द को कामना से जोड़ें तो कहना चाहेंगे कि जो कामना परमात्मा के निकट लाए सत्संग सेवा सुमिरन का भाव जगाए, वो कामना भी परमात्मा का ही स्वरूप है। यानी ये काम शब्द को कामना से ले गए, इच्छाओं से ले गए, और उसमें उन्होंने बेसिकली जो चर्चा की, अनेक विषयों पर चर्चा की, मैं उसमें से सिर्फ एक लाइन ये उठाई कि अगर हमारे अंदर जो कामनाएं हैं, जो काम इच्छा है, वो भगवान की सेवा की है, सत्संग की है, सुमिरन, सुमिरन का मतलब हो गया एक तरह से कि अगर हमारे अंदर जो है जप करने की इच्छाएं हैं, अगर इस तरह का हमारे मन में भाव है, तो वो भी एक तरह से परमात्मा का ही स्वरूप है। आइए आगे बढ़ते हैं। अब हम चलेंगे गीता प्रेस गोरखपुर पे। इसमें बहुत सख्त शब्दों में एक्सप्लेनेशन है, मैं इसको एज it is read कर रहा हूं। अगर पुरुष और स्त्री ऑपरेशन द्वारा अपनी संतान उत्पत्ति करने की योग्यता, पुरुषत्व और स्त्रीत्व को नष्ट कर देते हैं, तो वे दोनों ही हिजड़ा कहलाने के योग्य हैं। इससे पहले इन्होंने जो कृत्रिम तरीके से संतान उत्पत्ति रोकी जाती है आर्टिफिशियल मेथड से, उसको भी क्रिटिसाइज किया है। तो मैं एक बार फिर से रीड कर रहा हूं कि अगर पुरुष और स्त्री ऑपरेशन द्वारा अपनी संतान उत्पत्ति करने की योग्यता को नष्ट कर देते हैं तो वो दोनों हिजड़ा कहलाने के योग्य हैं। नपुंसक होने के कारण देव कार्य, हवन पूजन आदि और पितृ कार्य, श्राद्ध तर्पण में उनका अधिकार नहीं रहता। स्त्री में मातृत्व शक्ति को नष्ट हो जाने के कारण उसके लिए परम आदरणीय एवं प्रिय मां संबोधन का प्रयोग नहीं किया जा सकता। ये शास्त्रों के अनुसार उन्होंने कोट भी किया है और ये एक बहुत ही जो है कठिन एक्सप्लेनेशन है। इसलिए मनुष्य को चाहिए कि वो या तो शास्त्र और लोक मर्यादा के अनुसार केवल संतानोत्पत्ति के लिए काम का सेवन करे अथवा ब्रह्मचर्य का पालन करे। सो ये है तीन अलग-अलग भगवत गीताओं पर इस काम क्रिया सेक्स के बारे में ओपिनियन। तो बड़ी मैच्योरिटी के साथ इस सब्जेक्ट को समझना है, बजाय ये सोचने की कि कौन इसको फॉलो कर सकता है या कौन नहीं। हम ये सोचें कि क्या हम इसको फॉलो कर सकते हैं और कितना कर सकते हैं। मेरे ख्याल से इतना सफिशिएंट है। ये कोई डिबेट का विषय नहीं है, बहस का विषय नहीं है। सिंपल सी बात है कि शास्त्रों के स्टैंडर्ड बताए गए हैं जो महान संतों ने एक्सप्लेन किए हैं। अब ये हमारे ऊपर है कि हम उसको कब और कितना माने, मतलब किस एज पर जाकर इन चीजों को माने और कितना माने, या कभी भी ना माने। भगवान ने हमें स्वतंत्र छोड़ा है, लेकिन वहीं संतों ने हमें स्क्रिप्चरल स्टैंडर्ड्स दिए हैं। आपके ऊपर है, मेरे ऊपर है, हम सबके ऊपर है कि हम इसको कितना फॉलो करना चाहते हैं। हरे कृष्णा।